दोस्तों, ये मेरे इंटरव्यू सीरीज की दूसरी वीडियो है और इससे पहले मैं एक वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, जहाँ से जाकर के आप वीडियो देख सकते हैं। और दोस्तों, मेरा इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य यही है कि आपके अंदर से मुझे डर खत्म करना है कि यार मैं तो फ्रेशर हूँ, मुझे जॉब कैसे मिलेगी। आपका टाइम वेस्ट न करते हुए सीधे क्वेश्चन की बात कर लेता हूँ। इंटरव्यूअर हमसे क्वेश्चन करता है कि लो वोल्टेज और हाई वोल्टेज में क्या फ़र्क है। क्वेश्चन नंबर मैं पाँच इसलिए लिख रहा हूँ कि चार क्वेश्चन मैं पिछली वीडियो में दे चुका हूँ। तो हम सिंपली आंसर दे सकते हैं कि वोल्टेज को सर चार भागों में बांटा गया है। The voltage is divided into four types. अगर हम बात करें लो वोल्टेज की तो ये जीरो से ढाई सौ वोल्टेज तक लो वोल्टेज होती है। इसके बाद मीडियम वोल्टेज दो सौ इक्यावन से लेकर के छः सौ पचास वोल्टेज तक होती है। इसके बाद हमारी हाई वोल्टेज आ जाती है जो छः सौ इक्यावन वोल्ट से लेकर के तैंतीस के बी की लाइन तक होती है। और इसके ऊपर की जितनी भी लाइन है वो एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज हैं, जो तैंतीस के बी से ऊपर की लाइन है उनको एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज की श्रेणी में रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा फेस वोल्टेज और लाइन वोल्टेज में क्या फ़र्क है। तो हमारा जो फेस वोल्टेज होता है वो 110 वोल्ट, 120 वोल्ट, 220 वोल्ट, 230 वोल्ट। और जो लाइन वोल्टेज होता है इंडिया में स्टैंडर्ड 230 वोल्टेज सिंगल फेस है और लाइन वोल्टेज 415 वोल्ट है। अदर कंट्री में 110, 120, 220 और 230 वोल्टेज भी हैं। इसके अलावा भी कुछ वोल्टेज हो सकते हैं फेस वोल्टेज। मैंने इंटरनेट से मुझे जितना मिल सका मैंने कलेक्ट करके यहाँ लिखा है। और लाइन वोल्टेज जैसा आप नीचे देख रहे हैं 11 के बी, पच्चीस के बी जो हम इंडियन रेलवे में यूज करते हैं, तैंतीस के बी, चौंतीस के बी, ये सब लाइन वोल्टेज है। और नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि अगर 11 के बी की लाइन जो 11000 वोल्टेज की लाइन होती है हमारे गांव में या इंडस्ट्री में आती है, अगर वो 11000 वोल्टेज लाइन वोल्टेज है तो उसके एक तार में कितने वोल्टेज आ रहे हैं, उसका फेस वोल्टेज क्या है। तो किसी भी लाइन वोल्टेज का हमें फेस वोल्टेज निकालने के लिए रूट थ्री से भाग देना होता है। रूट थ्री की वैल्यू होती है one point seven three two और जो one point seven three two value है ये स्टैंडर्ड है एक। एग्जाम्पल के लिए यहाँ 415 वोल्ट में मैं भाग दे रहा हूँ 1.732 से, जो मेरा वोल्टेज निकल के आया या 240 वोल्ट निकल के आ गया, ये फेस वोल्टेज है। 415 मेरा लाइन वोल्टेज था और 240 मेरा फेस वोल्टेज निकल के आ गया। आपके मन में एक यहाँ क्वेश्चन आ रहा होगा कि हम अंडर रूट तीन से ही भाग क्यों देते हैं, अंडर रूट दो से अंडर रूट एक या अंडर रूट चार से भाग क्यों नहीं देते। तो आप वीडियो में बने रहिए, मैं आपको समझा देता हूँ कि रूट थ्री कहाँ से आया और क्यों हम रूट थ्री से ही भाग देते हैं। अगर आपको ये पता है तो आप वीडियो स्किप कर सकते हैं। अभी हमने समझा था कि लाइन वोल्टेज 415 वोल्ट है और फेस वोल्टेज 240 वोल्ट है। 240 एज ए समझाने के लिए ले रहा हूँ मैं, जो मेरा स्टैंडर्ड है वो 230 वोल्ट है इंडिया का। मैंने क्या किया, 240 सेंटीमीटर की एक लाइन खींच ली और उसके 120 डिग्री पे 240 सेंटीमीटर की लाइन और खींच ली। अब आप कहेंगे कि 120 डिग्री पे क्यों खींची? ये जो 120 डिग्री है ये पर फेज के बीच में डिफरेंस होता है 120 डिग्री का। ये किसी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल मैं बात कर रहा हूँ कि मेरा फेस वोल्टेज जो है 240 वोल्ट कैसे आ गया, 415 लाइन वोल्टेज है तो। अब मैं सी और बी वाले दोनों पॉइंटों को मिलाता हूँ तो जो मेरी मिलाने वाली लाइन है ये 415 सेंटीमीटर की आएगी। आप इसको स्केल से नाप के अपनी कॉपी पे देख सकते हैं। अब ये तो एक सिंपल तरीका हो गया कि 240 सेंटीमीटर को मैंने 240 वोल्ट मान लिया और इसका 120 डिग्री के एंगल पे अगर मैं दोनों सिरों को मिलाता हूं तो 415 वोल्ट निकल के आएगा। अगर आप अंडर रूट थ्री के बारे में जानना चाहते हैं कि हम अंडर रूट थ्री ही क्यों यूज करते हैं और ये अंडर रूट थ्री आया कैसे, तो इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बना के रखी है अपने चैनल पे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां जाके आप वीडियो देख सकते हैं। अगर यहाँ मैं रूट थ्री आपको सिखाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे यूजफुल वीडियो देखने के लिए।